ग्यारहवीं वंदे भारत ट्रेन की राजस्थान में चलने की तैयारियां अब जोर पकड़ती नज़र आ रही हैं और इसकी पुष्टि 16 मार्च 2023 को एनडब्ल्यूआर के एक लेटर और जारी किए गए शेड्यूल से पूरी होती नज़र आ रही है। क्योंकि अभी पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि जयपुर न्यू दिल्ली वंदे भारत का आईसीएफ चेन्नई से 18 कोचों का एक कंप्लीट ट्रैक डिस्पैच हो चुका है, जिसे नॉर्थ वेस्टर्न रेलवे को सौंप दिया गया है और इसका ट्रायल भी जल्द शुरू कर दिया जाएगा। तो आखिर क्या अपडेट है राजस्थान की फर्स्ट वंदे भारत और देश की ग्यारहवीं वंदे भारत को लेकर, कब शुरू होगी, क्या रूट रहेगा, कौन से स्टेशनों पर रुकेगी, कितना किराया होगा, जयपुर से दिल्ली की दूरी कितने घंटे में ये ट्रेन तय करेगी, वीक में कितने दिन चलेगी, बुकिंग कब शुरू होगी। तो सबसे पहले आपका काम नीचे दिख रहे सब्सक्राइब बटन को प्रेस करना है, जिसके बाद हम आपको इस ट्रेन की सारी जानकारी वीडियो में आगे बताने वाले हैं। सबसे पहले हम आपको एनडब्ल्यूआर द्वारा जारी किए गए उस लेटर को दिखा देते हैं जिसमें राजस्थान को मिलने वाली वंदे भारत से जुड़ी डिटेल बताई गई है और इस लेटर में बताया जा रहा है कि मार्च के थर्ड वीक के बाद कभी भी राजस्थान की राजधानी जयपुर और देश की राजधानी दिल्ली के बीच ग्यारहवीं semi high speed train Vande Bharat के माध्यम से कनेक्टिविटी शुरू हो जाएगी। इस न्यू वंदे भारत का मेंटेनेंस जयपुर डिपो में किया जाएगा। इसके लिए 30 करोड़ रुपए खर्च करके डिपो को विकसित किया गया है। यकीनन राजस्थान में जयपुर दिल्ली वंदे भारत एक्सप्रेस को अच्छा रिस्पांस मिलेगा और बाकी 10 सेमी हाई स्पीड ट्रेनों की तरह इसके हिट होने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। अगर जयपुर न्यू दिल्ली वंदे भारत के टेंटेटिव शेड्यूल की बात करें तो ये ट्रेन वीक में छः दिन वेडनेसडे को छोड़कर बाकी सभी दिन जयपुर से सुबह आठ बजे प्रस्थान करके दस बजकर पचास मिनट पर रेवाड़ी जंक्शन और उसी दिन दोपहर बारह बजकर पाँच मिनट पर न्यू दिल्ली रेलवे स्टेशन आएगी, जबकि न्यू दिल्ली से ये ट्रेन शाम छः बजकर तीस मिनट पर रवाना होगी, जो शाम सात बजकर पैंतालीस मिनट पर रेवाड़ी आकर रात दस बजकर पैंतीस मिनट पर जयपुर पहुंचकर अपना 310 किलोमीटर का सफ़र ख़त्म करेगी। इसकी मैक्सिमम स्पीड कुछ ज़्यादा नहीं बल्कि अजमेर न्यू दिल्ली शताब्दी एक्सप्रेस के बराबर 130 किलोमीटर प्रति घंटे की रहेगी। देखा जाए तो 310 किलोमीटर के सफ़र को ये वंदे भारत चार घंटे में पूरा करेगी, यानी शताब्दी से ओनली एक घंटा कम। ग्यारहवीं वंदे भारत के रूट और स्टॉपेज देखे जाएं तो ये वंदे भारत मैप में दिखाए गए इस रूट से होकर चलाई जाएगी, जिसका एक एडिशनल हॉल्ट अलवर जंक्शन में दिया जा सकता है। हालांकि अभी जयपुर न्यू दिल्ली वंदे भारत का train नंबर जिससे ये ऑपरेट की जाएगी और टिकट बुकिंग ऑनलाइन और ऑफलाइन शुरू नहीं हुई है। इसका किराया बाकी 10 वंदे भारत से कम होगा, क्योंकि ये वंदे भारत 300 किलोमीटर डिस्टेंस कवर करेगी, जबकि और बाकी वंदे भारत 400 किलोमीटर से ज़्यादा का डिस्टेंस तय करती हैं। वैसे मेरी एक्सपेक्टेशन के मुताबिक एसी चेयर कार का किराया आठ सौ रुपये, एसी एग्जीक्यूटिव क्लास का सत्रह सौ रुपये दिल्ली से जयपुर तक का किराया हो सकता है। बाकी इस train को लेकर आपकी क्या राय है, कमेंट कीजिए।